नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का quick hindi पर और मैं हूं अभिनव सिंह। दोस्तों ये बारहवां Part है, ट्रिपल सी एग्जाम October या फिर November, जब भी एग्जाम है आपका फ्यूचर में, सबके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है ये। सारे क्वेश्चन इतना समझ लो हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे एग्जाम में, बस इतना नहीं है कि किस बैच में पूछे जाएंगे। और जितने क्वेश्चन हैं देखो, अगस्त में पूछे गए क्वेश्चन और सितंबर में पूछे गए क्वेश्चन वही है, और सभी जानते हो क्वेश्चन रिपीट होते हैं, हंड्रेड परसेंट रिपीट होते हैं। मुझे, मुझे पूरा एक्सपीरियंस है, इतना समझ लो, पाँच छः महीने से कर रहा हूँ ना ये तो। और बाकी के बारह वीडियो जो भी है सब देख लेना पक्का, एक भी क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना, इतना सोच के चलना है बस। मैं जो बोल रहा हूँ उसको फॉलो जरूर करना है सबको। और आप लोग भी मुझे क्वेश्चन भेजना फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम की, वहाँ की मेरी आईडी अभिनव सिंह वन सेवन सेवन, तो यही टाइप करोगे सर्च बॉक्स में वहाँ पे मिल जाऊँगा। तो क्वेश्चन मुझे जरूर भेजना और सब लोग आठ बजे रेडी रहा करो। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। किस ऐप का इस्तेमाल ग्राहकों के बैंक खाते से सीधे भुगतान करने के लिए किया जाता है? तो बड़ा खास क्वेश्चन है ये, इसका मतलब समझ रहे हो कि नहीं? कौन सा ऐसा बैंक है जिसका डायरेक्टली किया जाता है? जिसका आंसर हो जाएगा भीम ऐप। देखो मैं आपको इस दिन बताया था भीम ऐप क्या हुआ, जब लॉन्च हुआ तभी से ये ऐसा एक एप्लीकेशन था जो डायरेक्टली हम बैंक, हम मतलब भीम वॉलेट में पैसा हो ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम डायरेक्टली बैंक से खाते से उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उमंग ऐप का मान लो अलग है, फ़ोन पे और पेटीएम, आजकल तो पेटीएम वगैरह भी मतलब डायरेक्टली बैंक खाते से काम करने लगे हैं, पहले नहीं थे ये, तो वो भी अब सुविधाएं देने लगी हैं सब सारी कंपनियां। तो आपका अगर ऑल ऑफ एबव आए तो वो भी कर सकते हो, लेकिन भीम ऐप सबसे स्ट्रॉन्ग है हमारा। उमंग ऐप तो मान लो पैसा वैसा ट्रांसफ़र नहीं करता, कोई मतलब ही नहीं इसका, इसको समझ रहे हो, इसमें भारत सरकार की योजनाओं के बारे में रहता है सब कुछ, ठीक है। इतना सब बातें ध्यान रखना है आपको। अब नेक्स्ट, आपके कंप्यूटर को किसी संदिग्ध कार्य से रोकने के लिए क्या यूज किया जाता है? जैसे कंप्यूटर है आपका, कोई संदिग्ध कार्य रोकने के लिए क्या यूज करते हो, तो उसको क्या बोलते हैं? Spyware blocker. स्पाईवेयर क्या होता है? जो हमारे कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाता है, एक प्रकार का समझ लो वायरस की तरह स्पाईवेयर, तो उसको ब्लॉकर, तो ये ब्लॉक कर देता है। तो ये बात ध्यान देना आपको, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सेम क्वेश्चन आया था एग्जाम में, इतना समझ चलना है आपको। अब नेक्स्ट, फेसबुक किसी संदिग्ध लिंक को क्लिक करना चाहिए, फेसबुक पर मतलब किसी संदिग्ध लिंक को क्लिक करना चाहिए, ट्रू फॉल्स। आजकल बताते हैं एस और नो भी आता है, जैसे ट्रू फॉल्स यहाँ पे एस नो भी हो सकता है, तो एक ही बात हुई दोनों, आपको समझ चलना है वो तो। तो ये हो जाएगा फॉल्स। अब फॉल्स क्यों होगा, क्या बोला, किसी संदिग्ध, आपको पता नहीं उसके बारे में क्लिक कर दोगे तो खतरा हो सकता है ना, आपके वायरस भी आ सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो इसलिए संदिग्ध लिंक को हमें नहीं क्लिक करना चाहिए, पता हो तभी करो, इतना ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो फेसबुक पे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, मैं बताता रहता हूँ आपसे। तो सबसे एक पूछते हैं कि फ़ोटो अपलोड कर कितना लिमिट क्या होता है, थर्टी होता है, और भी पूछते हैं। अब नेक्स्ट, अपने कंप्यूटर का बैकअप आप किसी और कंप्यूटर में लेते हैं तो यह किसे प्रभावित करता है? ये सारे क्वेश्चन समझ लो पूछे गए एग्जाम में बस।
हंड्रेड परसेंट पूछे गए हैं और पूछे जाएंगे। उनका एक डेटाबेस होता है, जैसे बना लिए चार पाँच हज़ार क्वेश्चन जो भी हो उनके पास टोटल, तो उसी को सेटअप सेट कर देते हैं, अपना बदल बदल के देता रहता है सबको क्वेश्चंस, तो उनका डेटाबेस ऐसे फिट रहता है, उस हिसाब से होता है। सारे क्वेश्चन अगर पता चल जाए ना तो मज़ा आ जाए, इतना समझ चलो आप। तो इसका सही आंसर सिक्योरिटी हो जाएगा। किसे प्रभावित करता है? सिक्योरिटी की, हमारे कंप्यूटर का सिक्योरिटी प्रभावित करता है, वो सिंपल सी बात है ये, सुरक्षा को, ठीक है। अब नेक्स्ट, डाटा एन्क्रिप्शन क्या इंश्योर करता है? बड़ा इंपॉर्टेंट है ये डाटा इंक्रिप्शन। इसके बारे में मैं बहुत आपको कई सारे क्वेश्चन मिलते हैं और मैं समझाता रहता हूँ। ये सब साइबर सिक्योरिटी के क्वेश्चन है, पिछला भी था, ये भी है। इंक्रिप्शन क्या होता है मैंने बताया था ना आपको, एक सुरक्षित कोड में, मतलब एक अलग कोड में कन्वर्ट कर देता है, एक स्पेशल कोड में। हमारे कोई भी हम लिखते हैं, जैसे पासवर्ड होता है ना, लिखते पाँच है, लिखता दिखता स्टार है, ऐसा होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सिक्योरिटी, सिंपल सी बात है, हमारे सिक्योरिटी को इंश्योर करता है डेटा इंक्रिप्शन। अब नेक्स्ट, इंक्रिप्शन डेटा, देखो वही क्वेश्चन है, थोड़ा घुमा दिए उसी से रिलेटेड, किसमें स्टोर होता है, मतलब क्वेश्चन अलग है लेकिन किसमें स्टोर होता है, जो इंक्रिप्शन डेटा होता है वो किसमें स्टोर होता है, ये सेम क्वेश्चन ऐसे ही आएगा एग्जाम में, इतना आपको मान के चलना है। तो वीडियो से लोग लाइक जरूर कर देना, ठीक है, बाद में करना, वीडियो खत्म हो जाए लेकिन लाइक जरूर करना जो लोग लाइव देख रहे हो। इसका सही आंसर क्या होगा? प्रोटेक्ट डिजिटल डेटा, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, मतलब बताया मैंने आपको, इसका मतलब होता है प्रोटेक्ट डिजिटल डेटा। अब नेक्स्ट, सीलिंग 97 और 7 का क्या मान होगा? मैंने एक सीलिंग और फ्लोर का पूरा डिटेल से वीडियो बनाया है, उसको ज़रूर देख लेना। उसको देख लोगे तो आपको एग्जाम में सीलिंग संबंधित कोई क्वेश्चन आएगा आप इजीली कर ले जाओगे। और ये सेम क्वेश्चन मैंने इसलिए एक बार बताया हूँ ऐसे सेम, फिर दोबारा ऐसा क्यों लिया, क्योंकि यही क्वेश्चन सेम आता ही एग्जाम में, बदल के नहीं आता, यही सेम क्वेश्चन आता है एग्जाम में। मेरे पास कई लोगों ने, चार पांच लोगों ने सेम क्वेश्चन भेजा, तो मैं समझ गया कि यही क्वेश्चन बार बार आ रहा है एग्जाम में। तो इसमें मैंने आपको बताया था ना कि आपको सात पे फोकस करना है। सात से देखो सत्तानवे कटेगा नहीं, कौन कौन सा कटेगा, एक तो इक्यानवे कटेगा, एक अट्ठानवे कटेगा, तेरह सत्ते इक्यानवे, चौदह सत्ते अट्ठानवे। तो इसमें कम वाला नहीं, सीलिंग है, ज़्यादा वाला लेते हैं। अगर यहाँ फ्लोर होता तो कम वाला लेते हैं, फ्लोर में इक्यानवे ले लेते, सीलिंग में ज़्यादा वाला, समझ गए कि नहीं। अब नेक्स्ट, मैक का फुल फॉर्म क्या होता है? एक पूछते हैं कि मैक कितने बिट का होता है, तो 48 बिट का होता है।
मैक 48 बिट का होता है, बाइट पूछ ले तो छः बाइट का होता है, क्योंकि आठ छंग अड़तालीस, एक बिट बाइट में छः बिट, आठ बिट होता है टोटल। ये सब तो जानते हो ना, इतना सबको जानना चाहिए आपको, मैंने बहुत बता दिया आपसे। पहले की वीडियो पूरा कोर्स कंप्लीट करना, जो जो मैंने डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक उसका दे देता हूँ, मीडिया एक्सेस कंट्रोल इसका फुल फॉर्म हो जाएगा, तो यही इसका सही आंसर होगा। अब next, I P V six bit कितने बिट का होता है, मतलब इसे शॉर्ट में मैंने लिख लिया, अब तो समझदार हो इतना। कितनी बिट का होता है? तो होता है वन ट्वेंटी एट बिट। अगर पूछे I P V four तो thirty two bit. I P V six मतलब इंटरनेट वर्जन फोर सिक्स, समझ रहे हो ना। अब नेक्स्ट, ऑप्टिकल डिस्क कैसी मेमोरी होती है? प्राइमरी, ऑक्सिलरी, टर्टरी, सेकेंडरी, कौन से इसमें सही होगा? कल मैंने जो मेमोरी कार्ड के बारे में बताया था तो कुछ लोग कंफ्यूज हो रहे थे, उसको मैंने बोला नॉन वोलेटाइल मेमोरी, तो परम कुछ लोग बोले थे परमानेंट मेमोरी भी है। एक्चुअल में परमानेंट मेमोरी जो कंप्यूटर की परमानेंट मेमोरी उसको, उसको बोलते हैं। वो क्या होता है, रीड ओनली मेमोरी होती है, सिर्फ उसको पढ़ सकते हैं, कुछ कर नहीं सकते, वो कंप्यूटर में बचा रहता है, पड़ा रहता है अपना, उसके डेटा भी बचे रहते हैं वही सेम। राइट तो कुछ कर नहीं सकते, लेकिन मेमोरी कार्ड क्या होता है, बदलते रहते हैं, कुछ भी करते रहते हैं, उसमें सब कुछ होता रहता है। वो कहीं भी हम यूज़ करते हैं उसको, कंप्यूटर में कहीं यूज़ करते हैं, कहीं फ़ोन में यूज़ कर लेते हैं, तो कहीं कहीं यूज़ कर लेते हैं, ऐसा होता है ना मेमोरी कार्ड, इसलिए वो परमानेंट उसको नहीं बोला मैं, नॉन वोलेटाइल में आ जाता है वो। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सेकेंडरी मेमोरी है ये, ऑप्टिकल डिस्क। ठीक है, ध्यान देना। अब नेक्स्ट, ईमेल एड्रेस में यूज़र आईडी बदल सकते हैं, ट्रू है कि फॉल्स? यही सेम क्वेश्चन मैंने एक दिन शायद बताया भी था, पहले बताया था, October वाले में बताया नहीं था। ये भी सेम क्वेश्चन आता है एग्जाम में, सेम ऐसे ही कि बदल सकते नहीं बदल सकते, तो बिल्कुल नहीं बदल सकते, इसलिए नेवर मैंने इसका आंसर आपको बताया भी था। इसका आंसर नेवर हो जाएगा, क्योंकि ईमेल एड्रेस कभी हम बदल नहीं सकते। अगर बदलना दोबारा डिलीट करो फिर बदलो, ऐसा हो सकता है, वैसा नहीं है। अब नेक्स्ट, फेसबुक में एक यूज़र सिर्फ एक ही पेज का एडमिन हो सकता है, ट्रू है कि फॉल्स? इसमें देखो इस प्रकार का दो क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम में, एक तो ऐसा पूछ लेते हैं ट्रू एंड फॉल्स, एक पूछते हैं कि कितने पेज का एडमिन हो सकता है, ऐसा भी पूछते हैं। तो ये हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि कई सारे एडमिन मतलब कई सारे पेज का एडमिन हो सकते हैं, क्योंकि मैं जानता हूँ ना, मेरे पास ही कई सारे पेज हैं फेसबुक पे, मैं खुद ही दो चार पेज चलाता हूँ, वैसे ही बनाया हूँ। अब नेक्स्ट, इंटरनेट एक्सप्लोरर किसका पार्ट है? गूगल का, माइक्रोसॉफ्ट का, फेसबुक का, याहू का?
तो सिंपल सा क्वेश्चन है ये, ये माइक्रोसॉफ्ट का पार्ट है। मैंने आप बताता रहता हूँ बीच बीच में आपसे, ये क्या एक प्रकार का वेब ब्राउज़र है, ठीक है। अब नेक्स्ट, हॉटमेल किसका पार्ट है? ये भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन सिंपल सा है, देखा जाए तो गूगल, याहू, गोफर, माइक्रोसॉफ्ट, तो ये हो जाएगा किसका? माइक्रोसॉफ्ट का। हॉटमेल हुआ। अभी देखो इंटरनेट एक्सप्लोरर मैंने बताया, वो भी। रेडिफ पूछ ले तो वो भी नहीं, रेडिफ नहीं, बिंग, बिंग, रेडिफ तो रेडिफ अपना है, बिंग मैंने बाय मिस्टेक बोला रेडिफ। जो बिंग होता है, बिंग वो माइक्रोसॉफ्ट से रिलेटेड है, बिंग एक सर्च इंजन है, ठीक है। अब नेक्स्ट, बेस्ट ग्राफिक प्रिंट कौन देता है? इनमें से सबसे बेस्ट ग्राफिक कौन प्रिंट करके देगा? Inkjet, laser, plotter, thermal printer, कौन सा है इनमें से जो सबसे बेस्ट क्वालिटी देता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्लॉटर। प्लॉटर बेस्ट क्वालिटी होगा, क्योंकि जानते हो ना, मैंने बताया आपसे कि प्रिंटर का बड़ा भाई है प्लॉटर, तो प्लॉटर सबसे बेस्ट देगा ही ऑटोमेटिक। अब नेक्स्ट, ई वॉलेट में ई का क्या मतलब होता है? इलेक्शन, इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रॉनिक या फिर कोई नहीं? ये सब तो सिंपल से क्वेश्चन है, वैसे कर ले जाओगे आप लोग, उम्मीद है ही है। तो इलेक्ट्रॉनिक हो जाएगा, ठीक है। लेकिन सारे वीडियो को फॉलो करना ज़रूर ज़रूर, नहीं तो प्रॉब्लम होगी आपको, ठीक है। अब नेक्स्ट, ईमेल और फैक्स एक ही चीज़ है, ये ट्रू है कि फॉल्स? जितने वीडियोस हैं सब देख लेना, एक एक क्वेश्चन आपको फोकस करना है, और जो पहले लिब्रे ऑफिस का पूरा देख लेना है, आप देख लेना, खुश होके आओगे एग्जाम से। आपको क्या लगता है, अलग होता है कि सेम? तो ये हो जाएगा फॉल्स, दोनों बिल्कुल अलग हैं, डिफरेंस है। ईमेल इलेक्ट्रॉनिक मेल अलग है, फैक्स अलग है, तो ध्यान देना आपको। कुछ लोग कहते हैं फैक्स ज़्यादा सिक्योर है, कुछ लोग कहते हैं ईमेल है, तो फैक्स वैसे ज़्यादा सिक्योर होता है। तो कुल मिला के दोनों में बहुत डिफरेंस है, इतना आपको ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट, क्या माउस के बटन को आपस में बदला जा सकता है? ट्रू है कि फॉल्स? यस आर नो भी पूछ सकते हैं, इसे मैंने बताया ना, जो भी पूछे हो तो आप समझदार हो। इसका आंसर क्या होगा? तो ये हो जाएगा ट्रू। सिंपल सा बात है ये, माउस को बटन को बिल्कुल आसानी के साथ हम बदल सकते हैं। एक बार आपको मैं दिखाता हूँ कैसे होता है ये। जैसे ये देख रहे हो, ये ये क्या है, कंट्रोल पैनल है, हार्डवेयर एंड साउंड देखो लिखा हुआ है इसमें। तो इसमें देखो यहाँ पे जब कंट्रोल पैनल आप जाओगे तो वहाँ पे हार्डवेयर और साउंड पे जाना है आपको। उसके बाद माउस देख रही है, तो माउस पर जब क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक माउस सेटिंग आएगी, देखो माउस प्रॉपर्टीज़। तो बटन्स में जब देख रहे हो, देखो अभी ये लेफ्ट में ब्लैक है, यहाँ पे राइट में वाइट है। जब इस पर ये switch primary and secondary button, इस पर टिक कर दोगे जब आप देखो ये राइट साइड जाता है, फिर इस पर टिक करोगे तो लेफ्ट चला जाएगा वो।
देखो ये समझ रहे हो, ये देखो अभी मुझे राइट क्लिक करना पड़ रहा है क्योंकि लेफ्ट वो राइट साइड हो गया ना, वो ब्लैक वाला इधर चला गया। तो इस तरह से होता है ये, मतलब आप जो कुछ लोग लेफ्ट हैंड से काम करते हैं तो उसके लिए बदल सकते हैं, इतना समझ चलना है। अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है, ट्रू है कि फॉल्स? तो ये हो जाएगा ट्रू, है तो सॉफ्टवेयर ही हो, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर तो सभी होते हैं। तो देखो एक बात, ये वैसे एक्चुअल में क्या है, लिब्रे ऑफिस एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, वो भी ओपन सोर्स, ये बात आपको पता होना चाहिए। यही सेम क्वेश्चन मेरे पास आया था वैसे, तो इसलिए इसको लिखा। बाकी तो ये एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, वो भी ओपन सोर्स, इतने बात ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट, ईमेल में संदेश कहाँ दिखाई देता है? ये ईमेल है, ईमेल में संदेश कहाँ दिखाई? Inbox, outbox, send box, receive box. Simple सा है ना क्वेश्चन ये। कुछ क्वेश्चन सिंपल मिल लोग बता रहे थे, दस क्वेश्चन लगभग बस। इनबॉक्स इसका सही आंसर हो जाएगा। आउटबॉक्स मैंने समझाया था आपको, आउटबॉक्स वो होता है जैसे कोई मैसेज आप भेजिए फिर आउटबॉक्स में चला जाता है वो, फिर जब डिलीवर हो जाता है उसके बाद वो सेंड बॉक्स में चला जाता है वो, और ड्राफ्ट होता है एक जिसमें एडिटिंग मैसेज ड्राफ्ट में दिखाई देता है। ठीक है, ध्यान देना। अब नेक्स्ट, यूपीआई के रेफरेंस में पीएसपी में एस का मतलब क्या होता है? इंपॉर्टेंट है कि नहीं ये? यूपीआई मतलब इसमें यूपीआई तो पूछ नहीं रहा है, यूपीआई का फुल फॉर्म भी पूछते हैं तो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। ठीक है, जितने भी पेटीएम से लेके भीम ऐप से लेके कुछ भी हैं सब यूपीआई बेस्ड होते हैं, उसको बोलते हैं यूपीआई बेस्ड, समझ रहे हो? तो पीएसपी में एस, एस का मतलब क्या होता है? पीएसपी का मतलब पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर, याद रखना payment service provider. Same question ऐसे ही पूछा था, सेम ऐसे ही देख लेना आएगा एग्जाम में। अब नेक्स्ट, छोटे मैसेज को पोस्ट करने के लिए नेटवर्किंग साइट है कौन सी है? इसका सिंपल सी बात है, है तो सारे वैसे, लेकिन इसमें ट्विटर इसका सही आंसर हो जाएगा। पोस्ट करने की बात कर रहा है ना, बाकी तो व्हाट्सएप पे हम चैटिंग करते हैं, इंस्टाग्राम अलग ही होता है, फोटो वीडियो शेयरिंग है समझ लो एक तरह से। फेसबुक भी सोशल साइट है, उस पर बहुत ज़्यादा भी लिख सकते हैं, ज़रूरी नहीं एक छोटा मैसेज ही भेज सकते हैं, है कि नहीं? लेकिन ट्विटर पे छोटा ही चलता है, उसको बोलते हैं माइक्रो ब्लॉगिंग भी बोलते हैं, एग्जाम में आता है, एग्जाम में ध्यान देना। अब नेक्स्ट, सर्फिंग क्या है? अभी देखो उस दिन बताया, समझाया था आपको, ठीक है, वो क्वेश्चन नहीं था लेकिन उसके बारे में मैं आपको समझा दिया था सर्फिंग क्या है। ऐसे क्वेश्चन आएगा सेम, तो आपको समझ जाना है, इसलिए मैं समझा देता हूँ आपसे सब कुछ, सारे वर्ड जो भी मिलते हैं।
तो इसका आंसर सिंपल सी बात है, इंटरनेट पे कुछ सर्च करना को सर्फिंग कहलाते हैं। और वही ब्राउजिंग की बात कर ले तो, तो ब्राउजिंग में क्या होता है, अलग होता है। ब्राउजिंग का मतलब होता है जैसे किसी स्पेशल पर्पज से आप कहीं क्लिक करते हो, जैसे किसी पेज पे काम कुछ कर रहे हो फिर क्लिक किए तो उसको बोलते हैं ब्राउजिंग। अब next, Internet Explorer web page नहीं दिखा सकता, ये ट्रू है कि false? Internet Explorer web page दिखा सकता है कि नहीं दिखा सकता? एक वैसे ये होता क्या है, एक वेब ब्राउज़र है, समझ रहे हो ना, ब्राउज़र यूज़ तो करते होंगे आप सभी, कभी ना कभी तो सभी यूज किए होंगे आजकल तो। नहीं दिखा सकता बोला तो फॉल्स हो जाएगा सबसे पहले ही, जबकि उस पर वेब पेज ही तो सब खास कर क्या दिखाया जाता है किसी भी वेब ब्राउज़र पे, वेब पेजेस दिखाए जाते हैं। और क्या। अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस में स्क्रीन बड़ी करने की शॉर्टकट की क्या होती है? अब ये क्वेश्चन पूछते हैं सेम ऐसे ही, तो बड़ी मतलब वही फुल स्क्रीन है कि नहीं, फुल स्क्रीन कर दो, पेज बड़ी हो गई, सब कुछ हो गया। शॉर्टकट की पूछ रहा था इसका एग्जाम में, तो सिंपल सी बात हो जाएगी। इसका आंसर क्या हो जाएगा, control plus shift plus J. ऐसे क्वेश्चन पूछ लेता है स्क्रीन बड़ी करने के लिए शॉर्टकट की क्या है, तो आपको समझ के करना है उस, उस हिसाब से, ठीक है। अब नेक्स्ट, डिजी लॉकर किससे जुड़ा होता है? पैन नंबर से, फ़ोन नंबर से, आधार नंबर से, किससे? तो अगर ऐसा क्वेश्चन पूछता है, देख रहे हो जैसे लिखा है ये सम ऑप्शन, तो आपको क्या करना है, आधार कार्ड, आधार नंबर से होता है। लेकिन अगर बी एन सी दोनों अगर ऑप्शन में है, फ़ोन नंबर से भी होता है ना वो, डिजी लॉकर फ़ोन नंबर और आधार नंबर दोनों से काम करता है, दोनों मिला के तब उसमें आप अकाउंट बनाते हो, तभी उसमें होता है सब कुछ। इसीलिए मैं बता रहा हूँ आपको। तो मान लो दे दिया तो करना, वैसे लोग बता रहे थे कि ऐसा था नहीं, इसलिए अलग अलग है, तो आधार कार्ड सिंपल सी बात है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन है? पूछ रहा है कौन सा? लिनक्स, यूनिक्स, वास्ता, अल्टाविस्टा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अल्टाविस्टा। बड़ा सिंपल है। वैसे यहाँ पे कुछ भी हो, गूगल, याहू, अभी बताना मैंने विंग, ये सब क्या है? सब सर्च इंजन है। एक लाइकोस करके सर्च इंजन होता है, एक, एक आस्क जो होता है, आस्क डॉट कॉम, हॉटबॉट, समझ रहे हो बात, ये सारे सर्च इंजन ही होते हैं, तो सब पता होना चाहिए वैसे हमें। अब नेक्स्ट, पीओपी का फुल फॉर्म क्या होता है? अब देखो एक पीओपी आता है ईमेल वाला, है ना, तो इसमें दिया ही नहीं है, तो अब क्या करोगे आप? होता है ना एक पीओपी थ्री करके, जिसको बोलते हैं पॉइंट टू पॉइंट, नहीं सॉरी, ईमेल वाले को तो पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल होता है वो, पीओपी मतलब पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, वो पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल होता है वो वाला। पीपीपी, तीन बार पीपीपी लिख दिया तो पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल हो जाता है। ये इसका मतलब क्या होगा?
इसका मतलब हो जाता है पावर ऑफ परचेस। ध्यान देना ये बात, बैंकिंग का है टर्म्स, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पावर ऑफ परचेस। अब नेक्स्ट, फीस फॉर दो लाख, दो लाख रुपए, दो से पाँच लाख के बीच अगर आप पैसे भेज रहे हो, ट्रांसफ़र कर रहे हो, तो फीस कितनी लगेगी? ऐसे क्वेश्चन आ जाए तो क्या करोगे आप? वैसे ये दोनों में मतलब एन ई एफ टी से कर रहे हो तो भी वही लगता है, और उसमें कर रहे हो क्या बोलते हैं उसको, R T G S, real time gross settlement, R T G S का मतलब होता है, और एन ई एफ टी का मतलब नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। तो कितना होगा? तो ऐसे क्वेश्चन आया तो ट्वेंटी फाइव सेट सिंपल सा क्वेश्चन है। दो से अगर पाँच करना है तो पच्चीस रुपये उसमें फीस लगता है, ठीक है। ये क्वेश्चन सेम ऐसे पूछेगा। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से लिनक्स में डिफ़ॉल्ट मीडिया प्लेयर कौन सा है? मीडिया प्लेयर समझते हो ना, जैसे बी एल सी होता है, ये है ना लिखा, पी एल सी होता है, जीनोम होता है, या फिर कोई नहीं, कौन सा इनमें से मीडिया प्लेयर कौन सा है, कौन सा हो जाएगा फिर? इसका आंसर हो जाएगा जीनोम। अभी देखो जीनोम लिनक्स हो या फिर यूनिक्स, अगर ऑप्शन में आपको दोनों पूछे तो दोनों कर देना, क्योंकि इसका क्लोन होता है ना, लिनक्स जैसा ही यूनिक्स उसका क्लोन बनाया लिनक्स ने, यूनिक्स का ओपन सोर्स है लिनक्स, जबकि यूनिक्स ओपन सोर्स नहीं है। दोनों बात आपको पता होना चाहिए। बस दोस्तों, बस यही था आज का आखिरी क्वेश्चन। आते हैं जो कल मैंने क्वेश्चन पूछा था उस पर, उससे पहले आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट है, तो वीडियो सब लोग लाइक कर देना, ठीक है। वीडियो जब टेस्ट खत्म हो तो लाइक कर देना सब लोग, और जो लोग नए हो चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना। और जितने भी क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना, मैंने बताना है, फर्स्ट पार्ट से लेकर अभी तक देख लो, और डिस्क्रिप्शन में देखो कई सारे लिंक मैंने दिया हूँ, तो वहाँ से लिब्रे ऑफिस वगैरह बहुत अच्छे सब देख लो, वो तो आपके ऊपर डिपेंड है। तब आप हंड्रेड परसेंट अच्छा ग्रेड आएगा ट्रिपल सी में। आते हैं फिर क्वेश्चन पे। कल जो मैंने क्वेश्चन पूछा था shortcut key for insert table, table insert करने की शॉर्टकट की क्या है, और पूछा था कि पैराग्राफ किस मेनू में होता है। मतलब पैराग्राफ तो स्पेशली होता नहीं है, पैराग्राफ फॉर्मेटिंग होता है ना, तो फॉर्मेटिंग लिख देता तो सब समझ जाता है तुरंत, है नहीं? तो फॉर्मेटिंग मेनू में पाया जाता है, उसको बोलते हैं पैराग्राफ फॉर्मेटिंग। वैसे पैराग्राफ तो हम एंटर करते हैं तो हो जाता है अपने डायरेक्टली पेज पे, है कि नहीं? तो पैराग्राफ वो होता है। आंसर किसने दिया? सोनम यादव, तमजीर अंसारी, अर्पणा पांडे, अभिषेक वर्मा, विकास मौर्य, उत्कर्ष पटेल, इन सबने इसका सही आंसर दिया। आज का क्वेश्चन है पोर्ट नंबर बताना है आपको एस टी टी पी एस का, ठीक है, और I N N में कितने डिजिट होते हैं प्लस इसका फुल फॉर्म, तीन दोनों के बारे में आपको आंसर देना है। इसके बारे में आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ मैं, जो पोर्ट वो फॉर्मेटिंग वाला है। देखो जैसे टेबल है तो ये टेबल मेनू में होता है, एक राइटर में एक टेबल मेनू, देखो ये टेबल मेनू है, उसी में ये देखो इंसर्ट टेबल कंट्रोल प्लस ट्वेल्व, और फॉर्मेटिंग में देखो ये पैराग्राफ पाया जाता है, ये पैराग्राफ फॉर्मेटिंग है, मतलब पैराग्राफ फॉर्मेटिंग के लिए होता है ये। तो इतनी बातें आपको ध्यान रखना है, तो बड़ा इंपॉर्टेंट है ये। तो बस इस दोनों क्वेश्चन का आंसर भी देना है सबको। फिर बस आप सभी को ऑल द बेस्ट और बेस्ट ऑफ लक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।